हेलो फ्रेंड्स मोस्ट वेलकम टू अवर यूटूब चैनल हिंदी टेक्नेक्स दोस्तो आज बात करने वाले हैं हाउ टू डाउनलोड जामिया मिलिया इसलामिया 11th एडमिट कार्ड जी हां दोस्तो ये सवाल उन लोगों का है जो लोग फॉर्म खुद से अपलाई नहीं करते हैं कहीं कैफे जाकर या फिर ऑनलाइन की शौप पर जाकर अपना फॉर्म भरवाते हैं उनका ये सवाल है कि हम 11th का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर नई हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में प्रेस करें ये बेल आइकन जिससे के हमारा कोई भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे जामिया मिलिया इसलामिया का फॉर्म जिन लोगों ने खुझ से एपलाई किया है तो यहाँ पर जब हमारी मेल आइडी और पासवर्ड यहाँ पर एंटर किये जाते हैं तो फॉर्म लोगिन होता है और वहीं से फॉर्म एपलाई होता है और जब एडमिट कार्ड रिलीज हो जाते हैं तो उसी आइडी पर ओटोमेटिक आ जाते हैं उनको download करना नहीं परता या फिर कहीं और जाकर उनको apply या फिर कोई भी काम आपको नहीं करना होता है automatically वहाँ पर admin card आ जाता है तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कैसे आपको अपनी ID पर जाना है देखिए यहाँ पर आपको simply लिखना है JMI और enter कर देना है पहली website खुलेगी jmi.ac.in इस website को आपने open कर लेना है तो यहाँ पर आपको दिखेगी website जामियमलिया इसलामिया की तो यहाँ पर आपने क्या करना है देखिए admission last date form submission extend till तो यहाँ पर जब हम इस वाले option पर click करते हैं तो हम एक दूसरी website पर पहुंचते हैं और यह website होती है online forms की तो अब हमने क्या करना है left hand side पर आना है और यहाँ से देखिए click here to apply for admission in जामिया इस्कूल नरसरी प्री प्ले class 1st 6th 9th 11th तो यहाँ पर यह 11th की information आपको मिलती है यही से form apply होता है इस पर आपने click करना है और यहाँ पर जाकर आपको देखेगा sign in का option जब हम form बरते हैं तो new registration करते हैं जिन लोगों ने form खुझ से बरा है उन सबी को पता होगा जो लोग कैफे से बरवा क्या हैं उनने क्या करना है कैफे पर जाकर जो आपने mail ID लगाई थी वो mail ID आपके पास होगी साथ ही साथ जो उसने password बनाया है तो वो आप उससे लिखवा लें या फिर आपको याद रखना चाहिए कि आपका password क्या है जब आप sign in पर click करेंगे तो यहाँ पर आपसे आपकी mail ID पूछी जाएगी और उसके बाद पासवर्ड पूछ जाएगा उसके बाद में remember me पर click करके आपको submit कर देना है जिससे के आपको दुबारा से login ना करना पड़े तो देखिए इस तरह से हमारी application होती है आपको application देखनी है तो यहाँ my application में जाना है अगर preview form करना है तो यहाँ पर जाना है और admit card जब आ जाता है तो यह एक option यहाँ पर extra जड़ जाता है जो आपको form भरते वक्त से दिखाई नहीं देता इस पर आपने click करना है तो आपको दिखेगा यह admit card आपका यहाँ पर आ चुका है 11th science है और इसकी जो test date है वो मैं आपको admit card में दिखा देता हूँ यह देखिए 11 जुलाई है 11-12-13 में 11th class के test होने है और इनके postpone होने का कोई chance नहीं है तो इस तरह से आप admit card बड़ी ही आसानी से download कर सकते हैं आपको यहाँ से control P नहीं करना है नीचे जाना है यहाँ पर print का एक additional option दिया हुआ है इस पर आपने click करना है और यहाँ से color print ले लेना है तो दोस्तो इस तरह से बड़ी ही आसानी से आप जामिया मिलिया इसलामिया का 11th class का admit card डाउनलोड कर सकते हैं इसके अलावा जामिया मिलिया इसलामिया को लेकर आपका कोई सवाल है तो comment section में हमसे पूछ सकते हैं ओके friends हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक उम्मीद करता हूँ सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा ओके friends मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई